संसार में सदियों से सजण और दुर्जनों के बीच में लड़ाई चलती आ रही है सदियों से हो रहा है संसार के भीतर सदियों से ऐसा माहौल बना हुआ है कि सजण और दुर्जन दोनों के बीच में लड़ाई चलती आ रही है और इसलिए शास्तकार भगुद्टों ने कहा कि पहचानना बहुत जरूरी है, ये जीवन में सज्जन कौन है, दुर्जन कौन है, क्योंकि हमारे हाथों ये कहा गया, हमारे हाथों ये बताया गया, कि हमें तो दुर्जन नहीं बनना, लेकिन जीवन में दुर्जनों से भी द बने ये तो सही है हम तो दुर्गुणी न बने ये तो सही है लेकिन सास्तकार भगोन ने कहा कि जीवन यदि सांति पुर्ण तरीके से जीना हो जीवन यदि अच्छी तरीके से जीना हो तो कही न कही हमें ये भी सबजना पड़ेगा कि निश्चित तर पर हमें दुर्जनों से दूर भी रहना होगा क्योंकि माहोल की असर हमें बहुत होती है हम इंसान हैं, हम सामाजिक प्रानी है चार दुर्जन के साथ रहेंगे तो हमारे में भी दुर्जनता आने की पुरी संभावना है चार गलत लोगों के साथ रहेंगे तो हमारा जीवन भी गलत होने की पुरी संभावना है इसलिए सास्तकार भगोंदों ने कहा कि सरीयों से इविवाद सज्जन और दुर्जनों के बीच में चलता आ रहा है और निस्ची तोर पर हमें तो दुर्जनता जीवन में नहीं लाने लेकिन कहीं न कहीं दुर्जनों से भी हमें दूर रहना है बड़ी गजब की बात लिखी गई कहा जिस व्यक्ति के समीप जाने से समझना हमारे आसपास में भी कई लोग ऐसे हो गए लिखा गया कि जिस व्यक्ति के पास जाने से आपकी तीन चीजे खो जाती हो व्यक्ति आपके लिए योग्य नहीं है ये समझ लेना जिसके करीब जाने से जिसके समीप जाने के जिससे माहौल में रहने से आपकी तीन चीजे गायब हो जाती हो संसार में कई बार ऐसा हमें प्रतित होता है कई बार हमें अनुभव होता है कि इसके पास जाने से हमारी चीजे गायब हो जाती है हमारे भीतर की जो तीन अधूत चीजे है वो जब गायब होने लगे तो समझना ये व्यक्ति हमारे लिए उपयूकत नहीं है ये व्यक्ति हमारे लिए योग्य नहीं है कहा पहले नमबर में आपकी सक्ती गायब हो जाती है आपकी जो कार्यक सम्ता है आपकी जो कार्य सक्ती है उसमें कहीं न कहीं कमी आ रही हो उसकी नेगेटिविटी की वज़े से उसकी दुर्जनता की वज़े से उसके विचारों की वज़े से उसके भावों की वज़े से कही न कही उसमें कमी आ रही हो तो समझना वो व्यक्ति हमारे लिए योग गया रही है हमारी कार्यक सम्तार रुक रही है हमें कोई काम करने का मन न हो रहा ऐसे लोगों से डरते रही है ऐसे लोगों से दुर रही है क्योंकि सास्तकार भगवंत ने स्पष्ट रूप से कहा कि अच्छे माहोल में रहना जरूरी है अच्छे लोगों के बीच में रहना जरूरी है क्योंकि हम भीतर से इतने मजबूत नहीं है कि दुर्जन के बीच में जाकर के भी हमारी सज्जनता टिका पाए इसलिए कोशिस करिए कि सज्जनों के बीच में रहिए का तीन चीजे जिसके पास जाकर के आपकी गायब हो जाती हो व्यक्ति आपके लिए उपयुकत नहीं है चाहे वो कितना भला इंसान हो, चाहे कितना अच्छा इंसान हो चाहे कितना भैटर इंसान हो लेकिन आपके लिए योگ्य नहीं है ये हमारी समझ में आना चाहिए इसलिए सास्ट्सकार भगवों तो नहें लिखा कि जिसके पास जाकर कि आपकी सकती यानि आपके कार्यक समता मंद हो जाती हो वो आपके लिए योग्य नहीं है कहा दूसरे नंबर में जिसके समीप रहने से जिसके साथ रहने से आपकी नींद खत्म हो जाती हो वो व्यक्ति आपके लिए योग्य नहीं है जो आपको गलत विचारों में ले जाए जो आपको गलत भावों में ले जाए हैं ऐसा कार्य यह हमें سिखा दिया जाए जिसकी वज़ से हमारे यहां तो सफष्ठर रूप से लिखा गया समझने की कोशिस करिए गा हमारे यहां बता आया गया के दिन में ऐसा कोई काम न हो जिसकी वज़ से रात की नीन्द हमÁरी डिस्टर भ़ो और रात में ऐसा कोई काम न हो जिसकी वज़से हमारी दिन की सांती डिश्टब हो जीवन जिने का है तरीका है जीवन जिने का है फॉर्मिला है कि दिन में हम ऐसा कोई काम न करे जिसकी वज़से कही न कही हमारी रात के निंद डिश्टब हो जाए और गात में ऐसा कोई हम नकाम करें जिसकी वज़ा से कहीं न कहीं हमारी दिन की सांती भंग होता है और इसलिए सास्तकार भगवन्तों ने का समझना निंद कब जाएगी जब कहीं न कहीं आपके जीवन की सांती जाएगी तो निंद भी चली जाएगी इसलिए सास्तकार भगवन तो ने पस्तरूप से कहा कि ऐसे व्यक्तियों से दूर रहे ऐसे व्यक्तियों से दूरी बनागर रखे जिसकी वज़ा से कहीं न कहीं आपके जीवन की तीन चीजे डिश्टब होती हो सबसे पहले नंबर में आपकी कार्यक समता आपकी सक्ती डिश्टब होती हो दूसरे नंबर में आपकी निंद डिश्टब होती हो और तीसरे नंबर में आपकी हसी डिश्टब होती हो आपका आनन्द चला जाता हो कई बार ऐसा अनुभव हमें होता है जीवन में कि हम हस रहे थे मुश्कुरा रहे थे आनन्दित थे लेकिन वो व्यक्ति जैसे हमारे समी पाया हमारा आनन्द चला रहा और व्यक्ति के ओरां में जैसे हम आए और व्यक्ति के माहुल में जैसे हम गुसे और व्यक्ति के आस पास में जैसे हम आए हमारे भीतर का आनन्द चला गया हमारे जहले की मुश्कुराहट चले गई हमारे मुख की प्रसन्दा चली गई इसलिए सास्तकार भगगत ने कहा कि वह व्यक्ति से भी दुर रही है जिसके पास जाने से आपका आनन्द चला जाता हूँ मैं तो कई बार कह चुका हूँ जीवन है आनन्द के जीवन का एक ही लक्स्यां का है जीवन का एक ही गोल है कि जीवन आनन्द मैं हो और आनन्द ऐसा जिसकी वज़े से न हमारा नुकसान हो जिसकी वज़े से न सामने वाले का नुकसान हो ऐसा जो निर्दोस आनंद है वही आनंद लेने के लिए तो यह हमें जीवन मिला है और यहां आकर गे हम आनंद न ले पाए तो फिर किया क्या जीवन में प्राक्त क्या किया प्राक्ती क्या हुई हमें हम क्या पाए जीवन में यहां आकर गे यदि हर पल आनंद न ले पाए इ साधू पद इतना उचा है क्योंकि साधू तात के भीतर ये ताकात है जो हर पल आनन्द में रह सकते है संसार तो समस्याओं से गिरा हुआ है संसार तो स्वार्थ से गिरा हुआ है हर एक व्यक्ति समस्या से ग्रसित है हर एक व्यक्ति स्वार्थ से ग्रसित है बिना स्वाल कोई किसी के साथ बात तक नहीं करता ये हालात आपके संसार के है उसलिए सास्तकार भगोंत ने कहा गिरान सार के भीतर महामपाद्याए या सुवी जेजी महराद ने कहा कि समझने की कोशिस करियेगा साधूता का आनन्द अध्भूत है घजब है जवर जस्त है और सादू हर पल को आनंदित बना पाता है। इसले कहा कि जिस व्यक्ति के पास जाकर के आपका आनंद क्सीन होता हो, आपका आनंद कम होता हो, आपके आनंद में कहीं न कहीं कमी आती हो, समझना वो व्यक्ति हमारे लिए उपयुक्त नहीं है। सजनता और दुर्जनता की लड़ाई है दुर्जन सायद संख्या में जादा है दुर्जन सायद कॉंटिटी में बहुत जादा है सजन सायद कॉंटिटी में बहुत कम है क्योंकि आप संसार में देखोंगे निकलोंगे तो आपको प्रतिध होगा कि दुर गुणी व्यक्ति अनेक मिर जाएंगे सद गुणी व्यक्ति सौमे से एकाद मिर जाए तो भी हम नसिबदार है रिशलिये सास्तकार भगवन ने कहा कि समझे हमें तो जीवन में दुर्जनता नहीं लानी है लेकिन दुर्जन उसे भी दुर रहने की कोशिस करनी है क्योंकि दुर्जन के पास रहते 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 हमारे आकावत है कि एक आम का बक्सा हो एक आम की पेटी हो उसके अंदर बारा आम हो और ग्यारा अच्छी हो एक बिगडी हुई हो ग्यारा मिलकर के एक को अच्छी नहीं बना पाते लेकिन एक बिगड़ी हुई ग्यारा को बिगार देती है महावल का असर होता है इसलिए हमारे हां कहा गया कि निश्ची तोर पर जीवन में समझेगा दुर्जन ता तो हमारे भीतर नहो ये स्वाभाविक है लेकिन दुर्जन लोगों का संग भी हम न करे तभी जीवन में कही न कही हम मंजिल प्रॉप्त कर पाएंगे मंजिल पे पहुँच पाएंगे मंजिल हांसिल कर पाएंगे इसलिए सास्तकार भगुंत ने कहा जिस व्यक्ति के समीप जाने से तीन चीजे आपकी खंडित होती हो आपकी सक्तिकम होती हो, सक्तिक सीन होती हो, आपकी नेंदक सीन होती हो और आपकी हसिक सीन होती हो, ऐसे व्यक्ति से जीवन में हमेशा दूरी बनाए रखे झाल